आज की तारीख इतिहास के पन्नों में हमेशा के लिए दर्ज हो गई। आज संसद की नई इमारत में गृह प्रवेश हुआ, जैसा कि आप मेरे पीछे उस इमारत का एक फोटो यहां पर देख सकते हैं। और उसके बाद जो बिल लोकसभा में सबसे पहले पेश किया गया वो है नारी शक्ति वंदन अधिनियम दो हज़ार तेईस। इस बिल के तहत देश की महिलाओं को लोकसभा और राज्यों की विधानसभाओं में तैंतीस फीसदी आरक्षण दिया जाएगा। लेकिन सबके मन में कई सवालों के साथ सबसे बड़ा सवाल यह है कि कानून संसद में आ गया, लेकिन अमल में कब आएगा? और देखिए आज यही सवाल हम पूछेंगे। इस पर देखिए, कमिटमेंट दिखाओ, टिकट वितरण में तैंतीस फीसदी महिला लाओ। हम जैसे जैसे इस शो को और आगे बढ़ाएंगे आपको यह बहुत अच्छे से समझ में आता जाएगा कि हम आज ये सवाल क्यों पूछ रहे हैं। लेकिन पहले महिला आरक्षण को लेकर आपके मन में जो सवाल हैं, आइए उनके जवाब देते हैं। सबसे पहले आपको इससे जुड़े हर सवाल का जवाब देते हैं। बिल का नाम क्या है? तो बिल का नाम है नारी शक्ति वंदन अधिनियम। एक सौ अट्ठाईसवां संविधान संशोधन विधेयक है जिसको यहां पर मोदी सरकार संसद की नई इमारत में लेकर आई है। कितना आरक्षण मिलेगा महिलाओं को? महिलाओं को तैंतीस फीसदी आरक्षण मिलेगा। किसको मिलेगा यह आरक्षण? सभी जाति, वर्ग और धर्म की महिलाओं को यह आरक्षण दिया जाएगा। कहां लागू होगा? तो यह लोकसभा में लागू होगा, राज्यों की विधानसभाओं में लागू होगा और दिल्ली में लागू होगा। कब से लागू होगा? तारीख कोई तय नहीं है और ना कोई टाइमलाइन अभी तक दी गई है सरकार की तरफ से। लेकिन कानून कैसे बनेगा? लोकसभा में पेश हुआ है, लोकसभा से पास होने के बाद राज्यसभा में जाएगा, वहां से पास होगा, फिर राष्ट्रपति की मंजूरी मिलेगी, गजट में प्रकाशन होगा और क्योंकि संविधान संशोधन है तो राज्यों की विधानसभाओं से भी पास होगा आधी राज्य। अब कब तक आरक्षण मिलेगा महिलाओं को? फिलहाल पंद्रह साल तक इसका प्रावधान है। पंद्रह साल बाद क्या होगा? तो संसद की समीक्षा के बाद भविष्य तय होगा कि पंद्रह साल बाद इस महिला आरक्षण का क्या होगा। एस सी और एस टी महिलाओं के लिए क्या है? एस सी और एस टी कोटे के भीतर ही उन महिलाओं को आरक्षण यहां मिलेगा। अब कोटा के अंदर कोटा की श्रेणी में ओ बी सी को नहीं शामिल किया गया है। कोटा के भीतर कोटा में ओ बी सी को क्या शामिल किया गया? नहीं किया गया। और ओ बी सी को लेकर ही यहां पर अब कुछ पार्टियों ने आवाज उठानी शुरू कर दी है। सामान्य सीटों पर इसका क्या होगा? सामान्य सीटों पर जैसे अभी भी है, कोई भी चुनाव लड़ सकता है, वैसे चाहे वो महिला हो या पुरुष हो, वो चुनाव लड़ सकते हैं। राज्यसभा में क्या होगा? राज्यसभा और राज्यों की विधान परिषद में महिला आरक्षण नहीं है। तो ये कुछ यहां पर सवाल जो आपके मन में थे उनके जवाब हम लेकर आए थे। अगर महिला आरक्षण कानून दो हज़ार चौबीस के चुनाव में लागू हुआ तो लोकसभा की तस्वीर कैसी होगी यह भी आप जान लीजिए, क्योंकि दो हज़ार चौबीस का लोकसभा चुनाव ज्यादा दूर है नहीं और इसको दो हज़ार चौबीस से जोड़ा भी जा रहा है कि दो हज़ार चौबीस का मास्टर स्ट्रोक है। तो देखिए, लोकसभा में अभी पांच सौ तैंतालीस सीटें, अगर ऐसे में तैंतीस फीसदी महिला आरक्षण लागू हुआ तो देश के कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल के मुताबिक कम से कम एक सौ इक्यासी महिलाएं लोकसभा के लिए निर्वाचित होंगी। फिलहाल लोकसभा की चौरासी सीटें अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित हैं। चूंकि नए बिल में कोटे के अंदर ही कोटा का प्रावधान है, ऐसे में अनुसूचित जाति से आने वाली कम से कम अट्ठाईस महिलाएं सांसद निर्वाचित होंगी।
अनुसूचित जनजाति के लिए अभी सैंतालीस सीटें आरक्षित हैं। ऐसे में महिला आरक्षण लागू होने के बाद इस वर्ग की कम से कम सोलह महिलाएं लोकसभा के लिए निर्वाचित होंगी। लेकिन विपक्ष क्या कह रहा है, अब इस पर राजनीति कहां है? तो विपक्ष इस पर बहुत बड़े आरोप सरकार पर लगा रहा है। विपक्ष इसे सरकार की जुमलेबाजी करार दे रहा है। उसका कहना है कि इसे दो हज़ार चौबीस में लागू करना संभव नहीं है। आइए आपको जरा यहां पर हम ट्वीट दिखाते हैं। ये देख सकते हैं आप, यहां पर जयराम रमेश का ट्वीट है जो कि साफ कह रहे हैं, यहां पर कांग्रेस पार्टी कह रही है कि यहां पर सरकार को परिसीमन कराना पड़ेगा, परिसीमन कराने के लिए उनको यहां सेंसस कराना पड़ेगा और वो दो हज़ार चौबीस में संभव नहीं है। कुछ ऐसा ही ट्वीट राघव चड्ढा ने किया और राघव चड्ढा ने तो बाकायदा इस बिल का एक क्लॉज नंबर फाइव कोट किया और कहा कि नहीं, यह संभव नहीं है, सरकार यहां पर बता तो रही है बिल हम लाएंगे लेकिन तारीख नहीं बता रही है और वो कह रहे हैं कि हम चाहते हैं कि इसको तुरंत लागू किया जाए। अब यही सवाल है कि पार्टियां इसको जिस तरह से कह रही हैं कि हम महिलाओं को आरक्षण देने के लिए, प्रतिनिधित्व देने के लिए गंभीर हैं, तो हम आज एक सवाल जो पूछ रहे हैं कि कमिटमेंट है तो टिकट वितरण में तैंतीस फीसदी महिला आरक्षण लाओ, पार्टियों में लागू कर दो, क्योंकि जब ये बिल आ जाएगा तब तो आपको लागू ही करना पड़ेगा। इस पर बात करने के लिए मेरे साथ शाजिया इल्मी हैं, BJP की प्रवक्ता, मेरे साथ महिमा सिंह है, कांग्रेस पार्टी की प्रवक्ता, नाहिद लारी खान है, समाजवादी पार्टी की प्रवक्ता, डॉक्टर सीमा मलिक एन सी पी की प्रवक्ता हैं। सभी का स्वागत है। शाजिया इल्मी, महिलाओं के लिए आरक्षण लाएंगे लेकिन तारीख नहीं बताएंगे, कब से लागू होगा यह बिल, यह पूछ रहा है पूरा विपक्ष और पूछ रहा है पूरा देश।
सबसे पहले तो nari shakti vandan अधिनियम के लोकसभा में जाने के लिए माफ़ी चाहती हूँ, आपकी आवाज़ कम आ रही है। आ, मेरी आवाज़ सुन सकते हैं आप?
जी जी, आपकी आवाज क्लियर आ रही है
जी। तो उसके लिए सबको मुबारकबाद। मुझे लगता है हम सब लोगों ने सालों साल इस वक्त का इंतज़ार किया है। मेरे साथ मेरे बहुत सारे और ऐसे मित्र, ना सिर्फ पत्रकारिता में लेकिन एक्टिविस्ट महिलाएं और बहुत सारी और औरतों ने जिन्होंने ख्वाब देखा था कि ऐसा कभी होगा, आखिरकार वो ख्वाब का की ताबीर हो रही है। देखिए, हमारे देश में भेदभाव अलग अलग तरीके से हुआ है। आ, हुआ है जाति के आधार पर, धर्म के आधार पर और लिंग के आधार पर, यानी कि जेंडर के आधार पर। और कम से कम पहली बार ऐसा हो रहा है कि जहां हमारी आबादी नब्बे करोड़ अगर हम मतदाता को देखें, उसमें से चवालीस करोड़ मतदाता तकरीबन महिलाएं हैं और उनका प्रतिनिधित्व अगर आप देखेंगे तो आप नुमाइंदगी उनकी देखेंगे कि करीब नौ फीसदी से लेकर ज़्यादा से ज़्यादा चौदह फीसदी तक सारी सारी विधानसभाओं की अगर बात की जाए और लोकसभा की बात की जाए।
हम्म
मुझे लगता है कि ऐसा अच्छा ये मौका है जब एक बहुत ही एक ऐतिहासिक जो भूल समझिए, चूक समझिए, गलती समझिए, कुछ भी इसे कहिए, उसको ठीक किया जा रहा है।
हम्म हम्म
और आज के दिन गणेश चतुर्थी, तो श्री गणेश भी हो रहा है, बिस्मिल्लाह भी हो रहा है, नए भवन का, नई भावना के साथ, नए भाव के साथ।
हम्म
और इस भाव में जो हम सफ़र होंगी, महिलाएं जो होंगी पहली बार साथ इस पूरे सफ़रनामे का हिस्सा होंगी, जो रह गई पीछे, वो सफ़र में जाना जाना चाहती थी लेकिन नहीं बन पाई मुसाफिर।
हम्म
लेकिन अब इस जो कारवां नया शुरू होगा उसमें महिला साथ में आएंगी और मुझे लगता है अपने आप में ये बहुत बड़ा ऐतिहासिक और शानदार पल है।
नहीं, वही तो मैंने पूछा शाजिया इल्मी कि महिलाओं को उनका हक दिलाएंगे लेकिन तारीख नहीं बताएंगे। ये तारीख ही तो पूछ रहे हैं सब, ये तारीख क्या है?
देखिए, पिछली बार मैं जवाब दे दूँ, थोड़ा सा थोड़ा सा दस सेकंड दस सेकंड मुझे दीजिएगा फिर।
मैं आता हूं आपके पास, आप बोलिएगा। हाँ अच्छा, बोल दीजिए, बोलिए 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 बोलिए।
देखिए, आपको याद है राम मंदिर के मुद्दे पर भी बार बार यही कहा जाता था कि मंदिर वहीं बनाएंगे लेकिन तारीख नहीं बताएंगे। मुंह की खानी पड़ी, खानी पड़ी कि नहीं?
ये तो उतना ही टाइम लग जाएगा इसको भी लागू होने में।
वैसे ही मुंह की खानी पड़ेगी। <laughs> मुझे लगता है कल इसकी सारी रूपरेखा आप लोग के सामने होगी और सारी डिटेल्स होंगे।
ये आप BJP का उसमें कोई योगदान नहीं है, BJP या किसी पार्टी का कोई योगदान
और पाँच साल,
एक मिनट, नाहिद लारी खान, नाहिद लारी खान आ रहा हूं, बीच में
नहीं है। नहीं, मैं
अरे आपका तो गतिरोध
मत बोलिए।
उनको करेक्ट कर
है, अरे
आप सभी
रही थी, मैं
योगदान तो छोड़िए
महिलाएं हैं, महिलाओं के हक की
उनको करेक्ट कर
नाहिद,
बात हो रही है, बीच में मत बोलिए, अभी सबके पास आऊंगा।
रही थी। किसी पार्टी का, BJP या किसी पार्टी का कोई योगदान नहीं
नाहिद लारी खान रुकिए
अरे नाहिद जी
है
रुकिए रुकिए,
आप कहाँ से आ
राम
नाहिद लारी खान रुकिए।
गई?
मंदिर को लेकर। वो तो माननीय सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पे बन रहा है, इसलिए
आप गलत गलत शो में आ गई। समाजवादी पार्टी तो गतिरोध बना रहा है, समाजवादी पार्टी और आर जे डी की वजह से अब तक ये हकीकत नहीं हो पाया। आप तो चुप ही रहिए नाहिद चापा।
ठीक है, मैं समाजवादी पार्टी के पास ही चला जाता हूं, समाजवादी पार्टी के पास ही चला जाता हूं। समाजवादी पार्टी की वजह से गतिरोध बना रहा नाहिद, आप ही लोग हैं जिनकी वजह से महिला बिल कब का पास हो जाता, दो हज़ार दस में ही मिल जाता महिलाओं को उनका हक,
देखिए
बिल्कुल,
आपकी वजह से नहीं मिला। देखिए कह रही हैं बिल्कुल
देखिए गौरव जी, BJP की अगर नीयत साफ होती महिला आरक्षण बिल को लेकर तो ये दो हज़ार चौदह या पंद्रह में लेकर आ जाते, तब परिसीमन भी हो जाता।
अरे अपनी बात कीजिए ना आप, अपनी
और अब अब बात
नहीं, आप रुक जाइए
बात
करने दीजिए, अब
शाजिया इल्मी,
कीजिए आप,
बात करने दीजिए, अब इतना एक्साइटेड ना हो, महिला महिलाओं की बात हो रही है।
रुक जाइए शाजिया इल्मी, रुक जाइए, अब उनको बोलने दीजिए।
देखिए दो हज़ार चौदह पंद्रह में लागू हो जाता, ले आते और परिसीमन हो जाता और अभी तक लागू हो जाता। लेकिन अब तो बहुत प्रोसीजर लंबा है, अभी तो सेंसस होना है, डीलिमिटेशन हो रहा है होना है। लोग तो कह रहे हैं कि दो हज़ार उनतीस से पहले पहले ये लागू नहीं हो सकता है। देखिए महिला आरक्षण बिल आए ये सबकी इच्छा, लेकिन जो साठ परसेंट आबादी है, जो जिसे कहते हैं ओ बी सी पिछड़े वर्ग की महिलाएं हैं, उनको रिजर्वेशन मिले और बाईस परसेंट आबादी दलित वर्ग की महिलाएं हैं, उनको रिजर्वेशन मिले, ये मुख्य बात है। आप इतनी बड़ी संख्या को आप इग्नोर नहीं कर सकते, आप इतनी बड़ी संख्या को वंचित नहीं कर सकते। और ये जो BJP जिस प्रकार से ये बिल लेकर आ रही है तो इसमें स्पष्ट दिख रहा है कि तुष्टिकरण की राजनीति कर रही है BJP, ये तुष्टिकरण का सारा खेला है। क्योंकि बहुमत की अब बात चल, चलेगी कि अल्पमत की बात चलेगी?
कुछ भी कुछ भी बोलेंगे आप।
बहुमत किसकी है? बहुमत तो पिछड़े दलित आदिवासियों की बहुमत है ना, बहुमत पिछड़े दलित आदिवासियों की, और मुट्ठी भर लोगों को खुश करने के लिए आप जो है बहुमत को आप इग्नोर कर रहे हो, ओ बी सी एस सी S T को इग्नोर करें, तो अभी खेला ये गंदी राजनीति ज्यादा दिन नहीं चलेगी।
जी ठीक है, ठीक है नाहिद लारी खान, ओके।
आप बात करें अगर अगर नहीं, एक सेकंड, आपने बहुत टाइम दिया उनको शाजिया इल्मी जी को, एक सेकंड आप मुझे अपनी बात करने दें।
अरे तो आप तीन हैं, वो अकेली हैं, आपके इंडिया की दो और पार्टियां मेरे साथ बैठी हैं।
देखिए जो समाजवादी, एक एक सेकंड, नहीं नहीं ए, एक सेकंड, केवल एक सेकंड और दीजिए। आप समाजवादी पार्टी पर जो एलिगेशन लगा रहे हैं, तो देखिए समाजवादी पार्टी जो है महिला आरक्षण बिल के खिलाफ नहीं थी।
अच्छा बोल लीजिए, एक सेकंड ले लीजिए। हाँ
हमारा हमारा उस वक्त भी यही मांग थी और आज भी यही मांग है कि O B C S C S T को जो है कोटा विद इन कोटा का आरक्षण मिले, मतलब आरक्षण में भी आरक्षण मिले O B C S C S T को, जिससे पिछड़े दलित समाज की महिलाओं महिलाएं वंचित ना हो।
ठीक है, तो ये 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 कांग्रेस पार्टी को आपने बात कर ली है, नाहिद लारी खान, मैं आपके पास आता हूं, लेकिन कांग्रेस पार्टी के पास जाना।
बिल्कुल हर, देखिए ये इंडिया, ये इंडिया की मांग है, ये इंडिया की मांग है।
रुकिए नाहिद लारी खान, नाहिद लारी खान, अब आपका हो गया, आपका टाइम हो गया, मैं आता हूं आपके पास, एक मिनट। महिमा सिंह, हम महिलाओं को आरक्षण देंगे लेकिन जब हमारा वाला बिल आएगा तभी देंगे, ऐसा कुछ है क्या? अगर महिलाओं को आरक्षण देना है तो मोदी सरकार एक बिल लेकर आ रही है, कांग्रेस पार्टी उसके साथ है कि नहीं?
जय हिंद। भाजपा के लिए एक गाना आज मुझे याद आ रहा है, पुरानी फिल्मों का बड़ा मशहूर गीत है, भोली सूरत दिल के खोटे, नाम बड़े और दर्शन छोटे। इसे आप वंदन का नाम ले लें या दो हज़ार दस वाले प्रारूप में उठा लें, लेकिन कम से कम कथनी और करनी में इतना बड़ा फर्क तो न रखें। देखिए, दो हज़ार दो हज़ार अठारह के अंदर राहुल गांधी जी ने एक पत्र लिखा था प्रधानमंत्री को और ये कहा था कि प्रधानमंत्री जी, आप महिला अधिकारों का दंभ भरते हैं और आपने अपनी जो है यदि कथनी को करनी करके दिखाना है तो फिर महिला आरक्षण बिल को हम निःशर्त समर्थन देने को तैयार हैं, आप उसको लेकर आइए, क्योंकि राज्यसभा में हम दो हज़ार दस के अंदर उसे पारित करवा के गए थे, जिसके बीज उन्नीस सौ नवासी में राजीव गांधी जी ने बोए थे। लेकिन प्रधानमंत्री अपनी बहुमत वाली सरकार के साथ तीन सौ सत्तर तो हटा सकते हैं, अपनी भारी बहुमत वाली सरकार के साथ ये डिमोनेटाइजेशन तो कर सकते हैं अपने खुद के सांसदों और मंत्रियों को अंधेरे में रख के, लेकिन वो महिला अधिकारों की बात तब करेंगे जब उनको सूट करेगा। आज उनकी सहूलियत है, आज उनको सूट कर रहा है जुमला फेंकना। ये जुमला है, मात्र जुमला इसलिए बता रही हूं इसको। भारत को पहली महिला प्रधानमंत्री कांग्रेस ने दी, पहली महिला राष्ट्रपति कांग्रेस ने दी, पहली महिला सभापति कांग्रेस ने दी। आज तक कांग्रेस की दो महिला अध्यक्ष हुई। भाजपा से पूछिए इनकी कितनी महिला अध्यक्ष हुई हैं आज तक।
महिला आरक्षण बिल कांग्रेस नहीं दे पाई, यह भी सच्चाई है।
लेकिन लेकिन आज नहीं, कांग्रेस स्वागत करती है इस बात का, लेकिन कथनी और करनी में इतना बड़ा फर्क ना रखें।
महिला आरक्षण बिल नहीं दे पाए आप।
कांग्रेस स्वागत करती है, कांग्रेस का ही कदम था, अच्छी बात है। आज भाजपा को सद्बुद्धि देर आए दुरुस्त नहीं आए, क्योंकि कथनी और करनी में फर्क है। राहुल गांधी जी के, के सुझाव को माना तो सही अपनी सहूलियत के हिसाब से प्रधानमंत्री जी ने, लेकिन उनको देर से आई।
अच्छा, सद्बुद्धि केवल सद्बुद्धि केवल इनको दे रहा है या सद्बुद्धि जो आपके एक इस तरफ बैठे उनको भी दे रहा है?
और और ये सिर्फ ये कहते हैं कि ये कहते
महिमा जी, समाजवादी पार्टी के जो लोग आपके साथ बैठे हुए हैं उनको भी सद्बुद्धि दे रहा है क्या भगवान? दो हज़ार दस में किसने किसकी वजह से रुक गया था ये आपका बिल?
अरे
आज ये बताइए,
एक मिनट,
BJP ने खुद ही
ये
नाहिद लारी खान आपसे नहीं पूछा,
वॉकआउट, BJP
बताइए
नाहिद लारी खान आपसे नहीं पूछा, चुप रहिए, अभी आपके पास आऊंगा
ने क्यों नहीं समर्थन किया था कांग्रेस का?
गौरव
मैम, तब आप
दो हज़ार
जी,
बोलिएगा।
दस में BJP ने कांग्रेस का
महिमा सिंह का, महिमा सिंह का
गौरव जी,
समर्थन नहीं किया था, ये तो ऑन रिकॉर्ड है।
नहीं प्लीज, वो नहीं नहीं ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, नाहिद लारी खान नो,
महिला आरक्षण बिल में BJP ने समर्थन नहीं किया था कांग्रेस
गौरव जी,
नाहिद लारी खान नो।
का, आपने पूछा नहीं सवाल।
BJP का टर्न आएगा तब BJP बोलेगी, आपका टर्न आएगा तब आप बोलेंगे। अभी महिमा सिंह बोल रही हैं ना, अभी रुक जाइए।
गौरव जी,
महिमा सिंह, सद्बुद्धि केवल BJP को मिले, समाजवादी पार्टी को नहीं मिलनी चाहिए।
गौरव जी, आप सवाल उठा रहे हैं, आपका अधिकार है। भाजपा नहीं उठाने देती, प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करती, हम हम आपके सवालों का स्वागत करते हैं, पर उसके साथ आपसे ये भी गुजारिश करते हैं, आज भाजपा से सवाल पूछिए, जी ट्वेंटी के सदस्यों में इकलौता भारत ऐसा सदस्य क्यों है?
मैम, मैं BJP से सवाल पूछ रहा हूं क्योंकि समाजवादी पार्टी की वजह से ही आपका दो हज़ार दस का राज्यसभा में पास हुआ बिल लोकसभा में पास नहीं हो पाया था।
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, मैं मैं एक मिनट आपकी बात का उत्तर दूंगी, आप आपकी बात का उत्तर दूंगी।
कह दीजिए गलत है, मैं नहीं पूछूंगा आपसे सवाल, कह दीजिए गलत है।
सुनिए सुनिए सुन लीजिए ना, जी ट्वेंटी के सदस्यों में इकलौता भारत है जहां जनगणना नहीं हुई है, एक दशक से ऊपर हो गया। हमने एस ई सी सी करवा कर दिया था, सोशो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस, चार हजार करोड़ से ज्यादा की लागत के साथ, देश का पैसा था, लेकिन आज उसका डेटा बाहर नहीं है, इस देश के अंदर सेंसस नहीं हुआ है। और आज शर्त क्या रख दी, नाम के लिए तो नारी वंदन और काम के लिए ये कहना कि जब सेंसस हो जाएगा, जो कि नियत नहीं है भाजपा की कराने की। समाजवादी पार्टी ने क्या कहा था, कांग्रेस ने क्या कहा था, आज तो हम स्वागत कर रहे हैं इस कदम का, लेकिन कम से कम ऐसा उपहास तो मत उड़ाइए महिला अधिकारों का, हम ये कह रहे हैं।
अरे मैम, मैं उपहास थोड़ी ना उड़ा रहा हूं, या वो कोई अगर महिलाओं के उत्थान की बात कर रहा है तो उपहास थोड़ी ना उड़ा रहा है।
आज सवाल उठाइए भाजपा से कहा, आप, आप नहीं उड़ा रहे, आप,
सवाल तो यहां पर यह है कि आप जिनके साथ बैठे हैं एक गठबंधन में, उन्होंने ही आपका बिल रोका था और मैंने वही सवाल पूछा।
आप नहीं उड़ा रहे।
मैं फिर पूछूंगा आपसे सवाल, लेकिन अभी डॉक्टर सीमा मलिक के पास जाऊंगा। डॉक्टर सीमा मलिक, ओ बी सी नहीं है इस बिल में और आपकी तो पूरी राजनीति ओ बी सी की है, कैसे संभालेंगे फिर इसको? क्या आपके ऊपर भारी पड़ जाएगा दो हज़ार चौबीस में ये? डॉक्टर सीमा मलिक, आवाज आ रही है आप तक? लगता है।
मुझे मेरी बात पूरी करने दें गौरव जी।
देखिए,
बोलिए डॉक्टर सीमा मलिक, डॉक्टर सीमा मलिक बोलिए
समाजवादी पार्टी के विरोध
मैं
आप।
के बावजूद
आपको सिर्फ
नहीं, एक मिनट रुक जाइए, थोड़ा डिले है
मुझे मुझे मेरी बात
थोड़ा सा टाइम दीजिएगा, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं मांग रही, पर कम से कम थोड़ा बोलने का टाइम दीजिएगा।
उनका, वॉइस थोड़ा डिले। हाँ बोलिए डॉक्टर सीमा। जी जी बोलिए, आप ही से पूछ रहा हूं।
देखिए, मैं हम लोग जो है हमेशा शुरू से ही हमने महिला आरक्षण बिल का समर्थन किया है। इनफैक्ट हमारे नेता माननीय श्री शरद पवार जी जब नाइनटीन नाइन्टी फोर में जब महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर थे, उस समय वो एक नेशनल वुमेन पॉलिसी लाए थे फॉर the, और उसी को फॉलो करते हुए लो, लोकल जो सेल्फ गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस थे उसमें सबसे पहले आरक्षण दिया गया thirty three percent which was, और बाद में जो नेबरिंग स्टेट्स थी उसमें फिफ्टी परसेंट तक रिजर्वेशन दिया गया। तो हम लोग तो हमेशा से रिजर्वेशन के आ, आ, मतलब फेवर में रहे हैं।
हम्म
और दो बिल्कुल ये सच बात है कि दो हज़ार दस में आ, एक राजनीतिक इच्छा दिखाई थी, राजनीतिक इच्छा थी, इसीलिए दो हज़ार दस में राज्यसभा में ये बिल पास हुआ। और देखिए आज मैं आप बिल आया है, चलिए खुशी की बात है, पर देखिए इस समय हमारे सबके मन में एक सवाल है कि आखिर इतने सालों तक क्यों नहीं, दो हज़ार चौदह से इतने सालों तक क्यों नहीं, और अचानक आज एक इमरजेंसी एक स्पेशल सेशन बुलाया जाता है और उसमें ये बिल रखा जाता है।
हम्म
और नाम बदलने की तो देखिए है ही है, अब नारी वंदन कितना होता है इस कंट्री में ये सबको पता है कि आज क्या स्थिति है नारी की।
ठीक है।
और देखिए आप बिल लाए, अब आप ये बहुत ही मतलब निराशा हम लोग को हुई कि आप एक डिलिमिटेशन और सेंसस का जो उसमें एक क्लॉज है, तो ये बिल अब तो अभी आ ही नहीं सकता, सीधी सी बात है।
हम्म ठीक है मैम, ठीक है, ये बिल अभी आ नहीं सकता, यानी आप ये कह रही हैं कि दो हज़ार चौबीस में लागू नहीं हो सकता।
It will take much time. अगर अभी ये बिल आ रहा होता तो हम लोग को शायद सबको बहुत खुशी होती, पर ये ये देखिए, ये बातें आज सबके समझ में आती हैं कि एक क्या है, एक महिला बेवकूफ़ बनाओ वाली बात हो गई कि जो शायद हर हम लोगों ने बहुत
नहीं आप आपके लिए राहत की बात है, वरना मराठा आरक्षण तो एक बड़ी दिक्कत हो गई है वहां पर, और आप जहां आपकी पार्टी जहां पर सबसे ज्यादा है। लेकिन मैं आपके पास आता हूं सीमा मलिक, आपके पास आता हूं, तमाम पैनलिस्ट के पास आता हूं।
के लिए।
महिमा सिंह अभी एक मिनट रुकिए, लेकिन मैं एक ग्राफिकल रिपोर्ट दिखाना चाहता हूं और बहुत इंटरेस्टिंग BJP नेता उमा भारती का एक बयान है, मैं वो भी दिखाना चाहता हूं। पहले आप देखा आपको दिखाते हैं विधानसभाओं और देश की संसद में इस वक्त महिलाओं की कितनी मौजूदगी है। जल्दी से आप ये देखिए, विधानसभा में महिलाओं की मौजूदगी अगर आपको बताएं, हिमाचल प्रदेश से शुरू करें तो हिमाचल प्रदेश में छह फीसदी, दिल्ली में दस फीसदी, पंजाब में ग्यारह, उत्तराखंड में ग्यारह, हरियाणा में दस, राजस्थान में बारह, गुजरात में सात, यू पी में बारह, मध्य प्रदेश में नौ परसेंट, महाराष्ट्र में आठ परसेंट, तेलंगाना में पांच, कर्नाटक तीन, आंध्र प्रदेश आठ, तमिलनाडु पांच, गोवा सात, केरल आठ, बिहार ग्यारह, झारखंड बारह, पश्चिम बंगाल चौदह फीसदी, ओडिशा नौ फीसदी, छत्तीसगढ़ चौदह फीसदी, सिक्किम नौ, मेघालय पांच, असम पांच, अरुणाचल पांच, मणिपुर आठ परसेंट, मिजोरम जीरो परसेंट, नागालैंड दो परसेंट। यह है विधानसभा में महिलाओं की मौजूदगी। संसद में देख लीजिए, लोकसभा में चौदह फीसदी मात्र और राज्यसभा में ग्यारह फीसदी और तैंतीस फीसदी आरक्षण देना है तो ये तैंतीस फीसदी तक लेकर जाने के लिए बहुत कुछ करना पड़ेगा इन पार्टियों को। आपको दिखाते हैं पहली लोकसभा से अब तक किस चुनाव में कितनी महिलाएं सांसद निर्वाचित हुई हैं। लोकसभा में महिला सांसद देखिए, और देखिए उन्नीस सौ बावन से शुरुआत करें तो बाईस महिलाएं महिला सांसद आई थी, जो कि कुल चार फीसदी थी। उन्नीस सौ सत्तावन में बाईस थी, चार फीसदी, उन्नीस सौ बासठ में बढ़कर छह फीसदी हुई। जल्दी जल्दी दिखाते हैं पी सी आर। उन्नीस सौ सड़सठ में छह फीसदी, उन्नीस सौ इकहत्तर में पांच फीसदी, नंबर भी साथ में हम दिखा रहे हैं यहां पर, आप देखते रहिए। उन्नीस सौ अस्सी में पांच फीसदी हो गया, उन्नीस सौ चौरासी उन्नीस सौ सतहत्तर में पांच, चौरासी में आठ फीसदी, उसके आगे बढ़ते हैं नवासी, नवासी में पांच फीसदी, इक्यानवे में सात फीसदी, छियानवे में सात फीसदी, अंठानवे में आठ फीसदी, डबल भी नहीं हुआ। उन्नीस सौ निन्यानवे में नौ फीसदी, दो हज़ार चार में आठ फीसदी और दो हज़ार नौ में फिर ग्यारह परसेंट, दो हज़ार चौदह में बारह परसेंट, दो हज़ार उन्नीस जहां अभी हम हैं सबसे ज्यादा चौदह परसेंट, लेकिन तैंतीस परसेंट से बहुत कम, बहुत कम, यहां पर आधे से भी कम। लेकिन ये तो हम अभी इन आंकड़ों पर तो सवाल पूछेंगे, लेकिन एक बड़ा सवाल उमा भारती ने उठा दिया है। उमा भारती ने अपनी ही पार्टी के इस बिल को लेकर क्या सवाल उठाया है, आपको सुना देता हूं मैं, फिर चलते अपने पैनल के पास।
आज भी इस मत की हूँ कि अगर इसमें ओ बी सी महिलाओं का आरक्षण का प्रोविजन नहीं होता तो ये बिल अधूरा रहेगा। पिछड़ों के हक की बात करना हमारा अधिकार नहीं रहेगा और पिछड़े लोगों के का जो हम पर भरोसा है वो टूट जाएगा। प्रधानमंत्री स्वयं पिछड़े वर्गों से आते हैं, इससे महिलाओं को कैसे संतुष्टि होगी? और जाति का संवेदनाओं से संबंध नहीं होता।
शाजिया इल्मी, आप ही की पार्टी की नेता हैं, आप ही की पार्टी की बहुत बड़ी नेता कह रही है कि ओबीसी नहीं आएगा इसमें तो इनकम्प्लीट रहेगा। नहीं, पार्टी में भी सहमति नहीं है इस पर अभी।
देखिए, मेरी राय ये है, और उमा भारती जी के मैं बहुत इज्जत करती हूँ और अच्छी बात है उन्होंने इस बात को रखा है, बहुत से लोग रखेंगे, इसकी रूपरेखा भी हम लोग कल देखेंगे। लेकिन अभी भी कांग्रेस की जो प्रवक्ता कह रही थी कि कुछ गाना सुना रही थी वो, क्योंकि वो अंताक्षरी के ऐसे मूड में है, मैं उनके लिए मैं कहना चाहती हूँ कि कांग्रेस की ऐसी हालत है कि मैं रोऊँ या हंसूँ, करूँ मैं क्या करूँ, बड़ी मुश्किल है। बड़ी मुश्किल में ये इसलिए है, मैं बताती हूँ आपको, जब इनको आम सहमति बनानी थी न्यूक्लियर बिल पर, तब उन्होंने बनाई, लेकिन Women Reservation Bill की, जिसको लेकर सोनिया गांधी जी चिल्ला चिल्ला के कह रही हैं ये हमारा है हमारा है, किसने रोका था उनको समाजवादी पार्टी को कहने के लिए, फटकार लगाने के लिए?
हम्म
किसने रोका था उनको आर जे डी को फटकार लगाने के लिए कि गतिरोध को ना बनाओ?
अरे तब BJP ने क्यों नहीं सपोर्ट किया था कांग्रेस को दो हज़ार दस में? आप सवाल ही नहीं पूछ रहे गौरव जी।
बताइए, BJP ने हमेशा किया, आप जानती नहीं है, आप जानती नहीं, आप चुप रहिए, एक तो चुप रहिए आप, आप तो चुप रहिए, अब नहीं नहीं बदतमीजी नहीं, बोलने दीजिए,
गौरव जी आपने पूछा ही नहीं दो हज़ार दस में BJP ने क्यों नहीं सपोर्ट किया? ये आपका ड्राइंग रूम थोड़ी है।
अरे मैं अभी
एक एक करके, एक एक करके,
अरे सवाल हम भी
ना, ना,
अरे एक एक करके, अरे एक
पूछेंगे, आपने पूछा नहीं अभी तक इनसे
नाहिद नाहिद लारी
एक करके बात करते
गौरव
नाहिद नाहिद
हैं।
जी।
अनाया जानती नहीं आप, और आप जानती भी नहीं है
लारी खान, आप बीच में बोल रही है, मैं आपके पास आऊंगा तो मैं सबको चुप कराऊंगा और आप ही को बोलने दूंगा। इसी तरह जब कोई बोल रहा है तो आप उनको मत बोल, आप बीच में मत बोलिए। बोलिए
तो नाहिद,
नहीं नहीं मेरी तो आपसे
शाजिया इल्मी, पूरी
आपको जानकारी
रिक्वेस्ट है
पूरी कीजिए अपनी बात।
भी, एक मिनट बात खत्म कर लूँ।
कि इनसे सवाल कर लीजिए ना कि
मैम ये
देखिए
दो हज़ार दस में कांग्रेस ने
डेकोरम के खिलाफ
चीखे चिल्लाइए नहीं,
क्यों नहीं सपोर्ट किया था।
है, देखिए बिल्कुल बिल्कुल प्लीज, मैं नहीं चाहता मैं किसी की आवाज रोकूं।
देखिए महिलाओं के गरिमा ऐसे कम ना कीजिए आप, आप ना कीजिए, मुझे मुझे चीखने चिल्लाइए नहीं, मौका नहीं चीखने चिल्लाने का।
शाजिया इल्मी अपनी बात पूरी कीजिए जल्दी।
देखिए नहीं, मैं मैं ये कह रही हूँ कि सोनिया गांधी कर सकती थी, लेकिन तब मुलायम सिंह से, से के, के सामने झुकना पड़ा, तब लालू प्रसाद यादव जी के सामने झुकना पड़ा।
हम्म हम्म
वो सारे नेता जो कह रहे थे परकटी महिलाओं को कैसे आरक्षण दिया जाएगा, परकटी महिलाएं बैठेंगी, सब चुपचाप थे।
हम्म
अब और अब और आप बताइए, नाहिद जी ये भी नहीं जानती कि भाजपा ही है वो पार्टी जिसने लगातार मुसलसल तौर पर लगातार इसका समर्थन किया है।
नहीं, बड़ी बिंदी वालों वाली महिलाओं के बारे में भी शरद यादव ने कहा था, लेकिन ठीक है बातें वहां से आगे निकल रही हैं।
सुन लीजिए, आप जानती नहीं है, कम पढ़ लीजिए थोड़ा बहुत, कम कम जानती हैं। और माफी मांगिए आप, माफी मांगिए कि आपकी पार्टी ने इस बिल को इतनी देर तक रोक के रखा, गतिरोध की तरह, कांटे की तरह आपकी पार्टी सामने थी।
अब आप दे दीजिए टाइम हमें गौरव जी।
ठीक है, मैं आ रहा हूं एक मिनट। नाहिद लारी खान, ओके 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 ठीक है।
सर माफी मांगिए देश की महिलाओं को, नाहिद जी माफी मांगिए देश की महिलाओं को। समझ में आया आपको?
देखिए देखिए गौरव जी, साढ़े नौ साल तक BJP सात
महिमा सिंह, महिमा सिंह, महिमा सिंह, नाहिद लारी खान रुकिए। महिमा सिंह, सुन लिया आपने क्या कह रही हैं वो? सुन लिया आपने?
मैंने बिल्कुल बखूबी सुन लिया और मैं उसका उत्तर दे देती हूँ। इन्होंने जो गाना सुनाया है भाजपा को, तो वो गाना आज याद करना चाहिए। ये जो पब्लिक है ये सब जानती है। आप किसान विधेयक ला सकते हैं जब लोग मत भाई हस्तक्षेप मत कीजिए, अनुशासन का पालन कीजिए।
बिल्कुल भाजपा याद दिला रही है।
आपकी बारी के बीच में सब उलझलूल बातों के बीच में हम नहीं बोले, लेकिन आप बात सुन लीजिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये जो पब्लिक है ये सब जानती है कि बहुमत से आने वाली भाजपा कोविड के अंदर मरती हुई जनता का ध्यान न दे करके, गंगा में तैरती लाशों का ध्यान न दे करके किसान विधेयक देश के ऊपर थोप सकती है, बाद में हाथ जोड़ अनुशासनहीनता, अनुशासनहीनता,
जवाब नहीं मिले तो बात बदल दो। वाह भाई वाह, जब जवाब नहीं मिले तो विषय बदल दो। जब शर्म आई,
अब आप इनको नहीं टोक रहे हैं
अनुशासनहीनता, और
जब जब शर्म आई
गौरव जी, इनको नहीं मना कर रहे,
भाजपा इतनी
थोड़ी, जब शर्म आनी
आप ये बीच में
इतना डरती
चाहिए तो बात बदल
इंटरप्ट कर रही हैं,
क्यों है हार से,
दो।
आपने
बात नहीं बदलने
इतना
इनको नहीं मना किया।
देंगे, जवाब लेके रहेंगे।
डरती क्यों है हार से? जरा शांत रह करके जवाब लेना सीख लीजिए, अपने अफसर
नहीं नहीं, सॉरी सॉरी, विषय नहीं बदलिए आप, जवाब दीजिए, जवाब
शाजिया इल्मी, शाजिया इल्मी चुप हो जाइए,
अपने अफसर उत्तर
दीजिए। क्यों नहीं किया,
अभी आप मत बोलिए।
लीजिएगा,
क्यों नहीं
आपको दूसरों के बोलने में
अपने अफसर
किया,
बीच में बहुत दिक्कत होती है,
उत्तर लीजिएगा।
जवाब दीजिए। नहीं नहीं नहीं,
बीच में क्यों बोल रही है जब कोई बोल रहा है तो?
आप चुप करा रही थी,
आप आप विषय से क्यों भाग रही हैं?
शाजिया इल्मी बोलने दीजिए महिमा सिंह को,
आप दूसरों को चुप करा रही थी,
नहीं, विषय से आपको भागने नहीं देंगे, बहुत कोशिश
आप बोलिएगा
दूसरों को
करेंगी आप, हथकंडे अपनाएंगी आप,
अभी, जिस विषय पर आपको बोलना होगा आप बोलिएगा। महिमा सिंह बोलिए।
दूसरों को सुनाने से पहले खुद आईना देख लीजिए।
हथकंडे आप जितने भी अपनाए हम नहीं बदलने देंगे।
जिनके खुद के घर पत्थर के होते हैं, शीशे के होते हैं, दूसरों के घरों पे पत्थर नहीं मारते। तो इसलिए ये जो भारी बहुमत वाली भाजपा है ना, जो महिला अधिकारों का दंभ भरती है, जिसके अंदर मंत्री के बाद मंत्री, सांसद, विधायक के बाद विधायक महिला बलात्कार में पकड़े जाते हैं, वो भाजपा आज जो बात कर रही है वो राजीव गांधी जी का सपना है।
हम्म
वो राहुल गांधी जी ने बार बार याद दिलाया प्रधानमंत्री को, देर आए दुरुस्त नहीं आए, फिर कह रही हूं, और हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और हैं, ये पब्लिक सब जानती है, उसका उत्तर देगी।
नहीं
किसान विधेयक थोपे, बाद में हाथ जोड़ के माफी मांगी, इस देश के ऊपर डिमोनेटाइजेशन थोपा, इस देश के ऊपर तीन सौ सत्तर हटाया आपने असंवैधानिक तरीके से।
फिर भाग गई आप, फिर भाग गई आप, भाग क्यों रही हैं आप इतना? नहीं, आप इतना क्यों फिसल रही हैं पटरी
महिमा सिंह,
लेकिन आज आप बैठ करके बातें कर सकते हैं, आज आप नया
से, पटरी से क्यों फिसल रही हैं इतना आप, कितनी
महिमा सिंह सुनिए,
नाम ला सकते हैं, बार बार
फिसल रही हैं आप? आपके पास जवाब ही नहीं देने को मिल रहा है।
महिमा सिंह एक मिनट, शाजिया इल्मी प्लीज बीच में मत बोलिए, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं बार बार।
सही चरित्र है भाजपा
आप बीच बोल रही थी तो मैंने सबको चुप कराया था, अब आप उनके बीच में मत बोलिए, मैं आऊंगा शाजिया इल्मी, आपका टर्न आएगा तो आप बोलिएगा, आप
अरे मैंने बस ये कहा है कि भाई क्यों फिसल रही है
भाजपा के
बोलिएगा।
पटरी से,
लेकिन
संस्कार है
पटरी पे गाड़ी क्यों नहीं चल पा रही इनकी?
लेकिन महिमा सिंह, महिमा सिंह, ये राहुल गांधी का सपना है या सोनिया गांधी का सपना है? आपके नेता तो जितने बड़े नेता आज संसद में बोले तो सब सोनिया गांधी का सपना बता रहे थे।
ये। आपको याद होगा, आप मैंने देखिए मैंने कहा राजीव गांधी का सपना, रिवाइंड करके मेरा बयान सुनिए गौरव जी, मैंने कहा राजीव गांधी का सपना उन्नीस सौ नवासी में जो बोया था, जिसके लिए राहुल गांधी ने पत्र लिखकर सोलह जुलाई दो हज़ार अठारह को प्रधानमंत्री को स्मरण कराया था, और सोनिया गांधी जी उसकी लड़ाई निरंतर लड़ती रही।
जिसके लिए सोनिया गांधी अब बोल रही हैं, जिसके लिए अब फिर प्रियंका गांधी बोलेंगी, और फिर प्रियंका गांधी और राहुल गांधी के सपूत बोलेंगे, और उनके बाद उनके
जिस महिला ने, ये फिर बीच में बोलती जा रही हैं, ये फिर बीच में बोलती जा रही हैं,
शाजिया
पोते और
कहीं देश के
प्लीज बोलने दीजिए,
नवासे
सामने सच ना आ जाए,
शाजिया प्लीज बोलने दीजिए।
बोलेंगे, चलता रहेगा ये।
कहीं देश के सामने सच ना आ जाए, ये भाजपा का प्रोपेगेंडा, इनका संस्कार है, बाकायदा दिखाई देता है चर्चाओं के अंदर, यही ये करते हैं संसद में, यही चर्चाओं।
अच्छा ठीक है, मैं अब एक सवाल
हाँ, तो भाग जाओ चर्चा से,
सोनिया गांधी
उठाना चाहता हूं। ओके, मैं
पटरी से भाग जाओ, पट फिसल जाओ,
सोनिया गांधी ने जिन विधेयक
एक सवाल उठाना चाहता हूं, नाहिद
विषय को मत
को आगे
लारी खान आपसे शुरुआत करता हूं।
बदल।
बढ़ाया वो राजीव गांधी का बोया हुआ सपना था।
एक मिनट एक मिनट, मैं Mahima Singh, okay you made your point ma'am. एक मिनट शाजिया इल्मी रुकिएगा, सीमा मलिक रुकिएगा। नाहिद लारी खान, आप लोग महिला आरक्षण की समर्थक है ना? हैं? हाँ या ना? हाँ या ना में जवाब दीजिएगा।
तो कह रहे सबकी इच्छा है, लेकिन उसमें ओबीसी एससी एसटी का आरक्षण होना चाहिए।
नहीं नहीं रुकिए, मैं मैं आप ही के पास आ रहा हूं, कोई और नहीं बोलेगा। हाँ या ना, समर्थक है या नहीं?
भाई अभी तो बताया मैंने कि हम समर्थक हैं कि ओबीसी एससी एसटी का भी आरक्षण लागू हो।
ठीक है, अब मेरा दूसरा सवाल सुनिए नाहिद लारी खान, अब मेरा दूसरा सवाल सुनिए।
हम्म,
आप लोगों ने दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में कितनी महिलाओं को टिकट दिया ये बताइए। दो हज़ार चौदह के लोकसभा चुनाव में कितनी महिलाओं को टिकट दिया ये बताइए। पार्टी लेवल पर आपने महिलाओं को कैसे आगे बढ़ाया बताइए।
चलिए मैं आपको
आप खुद महिलाएं पार्टी से, बताइए।
ठीक ठीक है। देखिए, सबसे पहली बात आप पूछ रहे हैं पार्टी में महिलाओं को कैसे आगे बढ़ाए। अरे हमारी समाजवादी पार्टी तो महिलाओं की कट्टर समर्थक है, आपको शायद नहीं मालूम होगा, लेकिन उनने, आप मुझे बोलने दीजिए बीच में, मैं बोलने दीजिए ना।
टिकट कितना दिया आपने? टिकट कितना दिया? टिकट बट देखिए, आज तैंतीस फीसदी रिजर्वेशन अगर लागू हो जाएगा Nahid लारी खान तो तैंतीस फीसदी टिकट देना पड़ेगा।
अरे ये ये आप देखिए, इस तरह मैं डिबेट नहीं करूंगी, sorry. No no Gaurav ji, I am not going to I am not going to I am not going to debate like this.
अभी कितना टिकट दिया दो हज़ार उन्नीस में?
This is not a fish market, Gaurav ji. Either you speak or either Shazia Almi will speak.
Why why won't you why won't you why won't you you will have to answer
If you've asked me a question, let me
It's fish market
my question ma'am.
answer.
because of you.
No, if you've asked me a question, let me answer.
अरे it is fish market because of you.
Why are you interrupting me in the middle like this?
एक मिनट शाजिया रुकिए। नाहिद लारी खान बताइए कितना टिकट दिया दो हज़ार उन्नीस में, दो हज़ार चौदह में या दो हज़ार नौ में, बता दीजिए आप।
देखिए, आप मुझे बोलने का अगर आप मौका देंगे तो मैं बोलूंगी, वरना अन्यथा मैं डिबेट छोड़ दूंगी।
हां बोलिए, अब आप ही बोलेंगी, अब आप ही बोलेंगी।
अरे समाजवादी पार्टी तो वो पार्टी है जिसका चुनाव चिन्ह उन्नीस सौ अस्सी में महिला था।
दे दो ना उसको भी इधर ही कमरे में।
हमारा चुनाव चिन्ह महिला था। उस समय BJP के लोग मजाक में बोलते थे, मजाक उड़ाते थे महिलाओं का, कहते थे महिला के मुंह पे ठप्पा लगाए कि सर पे ठप्पा लगाए।
अरे भैया महिला कैंडिडेट्स कितनी थी?
आदरणीय बाबा बाबा साहब जी, अब आदरणीय बाबा साहब की धर्म पत्नी डॉक्टर सविता अंबेडकर जी को हम हमारी पार्टी ने चुनाव लड़ाया नाइनटीन एटी फोर में रायबरेली से अरुण नेहरू के खिलाफ। इंदिरा गांधी जी का असैसिनेशन हो गया तो उसके बाद की बात है।
टिकट कितने परसेंट दिए नाहिद लारी खान?
तो हमारी पार्टी तो हमेशा से, आप सुने मेरी बात पहले, क्वेश्चन आप क्वेश्चन आप BJP से पूछिए, क्वेश्चन आप BJP से पूछिए कि साढ़े नौ साल, क्वेश्चन आप BJP से पूछिए, हम तो बता ही रहे कि समाज, अरे आप तो कुछ, sorry, then I will not, I am leaving your debate Gaurav ji.
क्वेश्चन अभी भी वही है, टिकट कितने परसेंट दिए? मैं पूछूंगा, मैं BJP से भी पूछ लूंगा। अब आप चुप रहिए, मैं BJP से पूछ लेता हूं। आप ठीक, आप चुप रहिए, मैं BJP से पूछ लेता हूं। शाजिया इल्मी कितने टिकट दिए बताइए?
इस तरह का
शाजिया इल्मी दो हज़ार उन्नीस में
सबसे हाईएस्ट
घटिया डिबेट मैं नहीं कर पाऊंगी, इस
और दो हज़ार चौदह में कितने टिकट दिए
जी दो हज़ार
तरह से घटिया डिबेट मैं नहीं कर
बताइए? नहीं नहीं, आपने
दो हज़ार
पाऊंगी।
बोला BJP से पूछ लीजिए, मैं आप ही से पूछ रहा था।
आप मुझे बोलने आप मुझे बोलने क्यों नहीं दे रहे?
आपने कहा BJP से पूछ लीजिए, मैं BJP से पूछ रहा हूं अब।
आप मुझे पूले आप मुझे पूले पूछ आप मुझे पूछा, sorry, I am leaving your debate.
नो मैम, आपने अपना राइट खो दिया, आपने अपना राइट खो दिया, आपने बोला BJP से पूछ लीजिए।
I am leaving. If you can not give
तो सबसे,
It's up to you, but मैं आपको
respect to women on debate, then on
अरे आप जवाब ही नहीं दे
बोलने का मौका दे रहा हूं
what on
पा रही हैं जी, नहीं
तो आप बता रही हैं इधर की उधर।
what on what basis are you are you are you organizing this debate on women?
नहीं जाने दीजिए इनको, जवाब दे नहीं पा रही है बेचारी, जवाब दे नहीं पा रही है, आपको इतना भी नहीं पता।
You being a man, you cannot respect a woman on your debate.
अरे अरे आप, no you don't respect
Mister Gaurav,
Ma'am ma'am
yourself,
you're a man, you
Nahid ma'am,
sorry.
respect woman on your debate.
Nahid ma'am, Nahid ma'am, मैं मैं आपको पूरे रिस्पेक्ट के साथ पूछ रहा हूं।
आप विक्टिम कार्ड ना खेलिए प्लीज।
मेरा सवाल है कि आपकी पार्टी ने दो हज़ार उन्नीस में कितने टिकट दिए?
Look at yourself. Look at yourself, Gaurav.
अब आप मुझ पर चिल्लाइए, उससे कुछ नहीं बदल जाता।
You are doing a debate on women. You're doing a debate on women and you're not respecting women on your debate.
आप please Please मुझे प्लीज मुझे डिबेट करना मत सिखाइए। मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूं, आपने कितने टिकट दिए दो हज़ार उन्नीस में? बस। दो हज़ार चौदह में आपकी Party ने कितने टिकट दिए महिलाओं को?
You're talking about women reservation. Look at yourself, Mister Gaurav.
बस।
Look at yourself, Mister Gaurav. You should be shameful. You should be ashamed of yourself. You're not letting a woman speak on your debate.
जवाब दे नहीं पा रही हैं, हंगामा कर रही हैं इसलिए आप, क्योंकि आप जवाब नहीं दे पा रही हैं।
On women. Women reservation.
नाहिद लारी खान, मेरा व्यूअर सब जज करेगा।
क्यों नहीं आपने इनसे पूछा साढ़े नौ साल क्यों BJP ने साढ़े नौ साल सोती रही BJP, क्यों नहीं पूछा?
नाहिद लारी खान से मैंने एक सवाल पूछा, समाजवादी पार्टी ने कितने टिकट दिए?
क्यों नहीं पूछा कि दो हजार दस में BJP ने कांग्रेस को क्यों नहीं समर्थन दिया था?
जवाब ना आए तो एंकर को गाली दीजिए। ये आप लोगों ये आप लोगों की नई पॉलिटिक्स है।
क्यों नहीं समर्थन दिया दो हजार दस में रिजर्वेशन बिल में BJP ने कांग्रेस को?
जवाब ना आए तो एंकर को गाली दीजिए।
क्यों नहीं पूछा अभी तक आपने शाजिया इल्मी से?
छोटा सा सवाल है, छोटा सा सवाल है।
आप क्यों नहीं पूछते?
आरक्षण लागू होगा, आरक्षण लागू होगा, तैंतीस फीसदी को आप लोगों को टिकट देना होगा, और आप ही ने कहा कि आप आरक्षण चाहते हैं।
पूछते महिला आरक्षण में आप आप क्यों नहीं पूछते कि महिला आरक्षण बिल में ओबीसी एससी एसटी का कोटा होगा कि नहीं होगा? ये लेकर आए राज्यसभा और लोकसभा में BJP की मेजोरिटी लेकर आए, लेकर आए, लेकर आए बिल।
आपने सुना नहीं शायद, आपने सुना नहीं। मैंने उमा भारती का बयान सुनाया और वही बयान मैंने शाजिया इल्मी से पूछा, आपने सुना नहीं शायद।
देखिए कौन सी पार्टी करेगी।
आप ध्यान नहीं दे रही हैं, आप मुझे डिबेट करना सिखा रही हैं, आप खुद डिबेट नहीं कर पा रही हैं। आपने सुना नहीं, उमा भारती ने ओ बी सी को लेकर सवाल उठाया और मैंने वही शाजिया इल्मी से पूछा।
ये लेकर ओबीसी रिजर्वेशन, देखिए कौन सी पार्टी विरोध करेगी? कोई पार्टी नहीं विरोध करेगी।
नाहिद लारी खान, मैं बिना मतलब के इस शोर में अपना समय नहीं खराब करना चाहता, मैं BJP के पास जा रहा हूं, आप रहिएगा, मैं अगर मौका मिलेगा दोबारा आपके पास आऊंगा और विद रिस्पेक्ट आऊंगा।
आपको महिलाओं की आवाज शोर लग रही है, अन्य पार्टी की महिलाओं की आवाज आपको शोर लग रही है, चौरानवे परसेंट पी डी ए की आवाज आपको शोर लग रही है।
मैंने अभी तक किसी का यहां डिसरेस्पेक्ट इस डिबेट में नहीं किया। शाजिया इल्मी, आप ही बताइए, अब दो हज़ार चौदह दो हज़ार उन्नीस कितनी, अगर आपने अभी देख लिया अपने फोन में, कितने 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 टिकट दिया आपने महिलाओं को?
तो देखिए मौजूदा जो देखिए जो सब सबसे ज़्यादा अगर प्रतिशत के हिसाब से देखा जाए, भाजपा के सबसे ज़्यादा कैंडिडेट्स रहे हैं और
अरे तो महिला विरोधी पार्टी है। मणिपुर में दो
नहीं, नो नो, रॉन्ग।
सबसे ज़्यादा जीते भी हैं। मैं आपको एक और बात बता दूं, दो हज़ार उन्नीस में मैक्सिमम परसेंटेज
अगर आपके पास इसका कोई अगर अगर परसेंटेज में है तो दिखा दीजिए आप, नंबर में भी नहीं है और परसेंटेज में भी नहीं है। अगर आपके पास है तो आप दिखा दीजिए दो हज़ार चौदह में BJP ने कितनी महिलाओं को टिकट दी।
मैं मैं दिखा देती हूँ आपको, मैं दिखा देती हूँ।
हां बताइए।
और इस प्रेजेंट मौजूदा लोकसभा में सबसे हाई जो कि चौदह परसेंट है, उससे थोड़ा ज़्यादा जो कि बहुत कम है, लेकिन जो मौजूदा जो लोकसभा है इसमें हाईएस्ट रहा है सांसद।
वो मैम सांसद हैं, मैं पूछ रहा हूं भारतीय जनता पार्टी ने अपने कितने कैंडिडेट को, फीमेल कैंडिडेट्स को दो हज़ार चौदह में टिकट दिए, क्या परसेंटेज है?
मैं अभी आपको उसका नंबर दूंगी, मैं उसका अभी आपको नंबर दूंगी देख कर, क्योंकि मुझे याद नहीं है वो नंबर, लेकिन मैं आपको बता दूं, चाहे हमारी आप स्मृति ईरानी जी को देखिए, चाहे हमारी फाइनेंस मिनिस्टर को देखिए, चाहे हमारी आदिवासी बेटी के घर से हमारी द्रौपदी मुर्मू जी को देखिए, महामहिम जी को देखिए, और अगर तैंतीस परसेंट रिजर्वेशन सुषमा स्वराज कमेटी के तहत सबसे पहले भारतीय जनता पार्टी ने दिया है।
अब देखिए नाहिद लारी खान के चेहरे पर मुस्कान आ गई, अभी तक वो गुस्सा हो रही थी, अब उनके चेहरे पर मुस्कान आ गई क्योंकि अब आपके पास जवाब नहीं है।
पार्टी चुटकुले छोड़ते रहते तो पूरा देश हंसता रहता है, इनके
चाहे मुद्रा योजना,
अच्छा, मेरे पास जवाब
चुटकुले चलते रहते तो
अरे भाई
है नाहिद लारी खान,
पूरा
आप तो रोती रहती है
मेरे
देश हंसता रहता
ना,
पास जवाब है,
है। ये
आप
मैं दिखाता हूं।
चुटकुलों
रुकिए रुकिए
रोती रहती हैं, आपके
वाली पार्टी है,
शाजिया
पास जवाब है नहीं
सिर्फ चुटकुले
इल्मी, रुकिए शाजिया
कोई, मैं भी ढूंढ के बता देती
छोड़ते हैं,
इल्मी रुकिए।
हूँ।
नौ साल सिर्फ चुटकुले छोड़े हैं।
हाँ आप ढूंढ लीजिए, आप गूगल कर लीजिए, आप देख लीजिए, आप देख नहीं नहीं मैं पूरा समय दूंगा। एक एक सवाल मैं यहां पर देखिए ये सब ये आ गया आपकी स्क्रीन पर, अगर आप लोग डिबेट देख पा रही हो तो देखिए दो हज़ार चौदह का एक डेटा दिया है मैंने, और यहां आप देख सकते हैं किस पार्टी ने कितनी महिलाओं को टिकट दिया है। सबसे ऊपर किसी का नाम आता है तो वो ममता बनर्जी की पार्टी है, ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस, जितने सत्रह फीसदी सबसे ज्यादा जितनी भी टिकट बांटी उसमें सत्रह फीसदी महिलाओं को टिकट दिया। उसके बाद आम आदमी पार्टी का नंबर आता है, उन्होंने तेरह फीसदी महिलाओं को टिकट दिया। कांग्रेस ने ग्यारह फीसदी महिलाओं को टिकट दिया, BJP ने आठ दशमलव छह महिलाओं को टिकट दिया, और बीएसपी जिनकी खुद की मुखिया महिला हैं उन्होंने मात्र साढ़े पांच फीसदी महिलाओं को टिकट दिया। ये महिलाओं का आप लोग रिप्रेजेंटेशन करते हैं। महिमा सिंह को जवाब देंगी, तैंतीस फीसदी का बिल आप दो हज़ार दस में राज्यसभा में पास करा पाई थी और दो हज़ार चौदह में आप यहां पर तेरह परसेंट महिलाओं को टिकट दे रही हैं, क्यों नहीं दिया आपने पार्टी में तैंतीस फीसदी महिलाओं को टिकट?
देखिए, दो बातें कहूंगी गौरव जी। पहली बात तो ये, आज सदन के पटल पर खड़गे जी ने बड़ी साफ गोई के साथ ये कहा कि सभी पार्टियां सभी पार्टियां इस मामले में दोषी हैं कि कम महिलाओं को टिकट मिलता है और मिलता है तो कमजोर महिलाओं को मिलता है। जब ऐसा कहा गया तो दूसरी तरफ से इस बात का शोर हुआ कि नहीं नहीं ये क्या कमजोर महिलाएं, उनका जो लार्जर पॉइंट था उसको समझने की जरूरत है और उनकी साफ गोई की सराहना करने की जरूरत है, पहली बात। दूसरी बात, आपके आंकड़े जो दृश्य दिखा रहे हैं उसमें तो दिखाई दे रहा है कि इंडिया के जो पार्टनर्स हैं, जो आपकी जो आपकी
मैम ये सारी बातें अपनी जगह सही हैं, ये सारी बातें अपनी जगह सही हैं, लेकिन फिर आप ये मानिए कि आप लोग जो महिलाओं के आरक्षण का इतना आप कह रहे हैं कि कांग्रेस लेकर आई, राजीव गांधी जी का सपना था, सोनिया गांधी जी का सपना है, आपने वो सपना केवल यहां लोकसभा में बिल पास कराने तक रखा, पार्टी लेवल पर आपने लागू नहीं किया।
मैं मैं उत्तर दे दूं
मैम मान लीजिए, मैं मान लूंगा कि हां आप सही बोल रही हैं।
गौरव जी, उत्तर दे दूं गौरव जी, मैं उत्तर, मुझे उत्तर दे, मैंने कहा था दो बिंदु
मैं मैं गौरव जी
मैं
बोलूंगी, मुझे दूसरा
गौरव
आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं,
बिंदु
जी मैं
एक मिनट आ रहा हूं, शाजिया जी आ रहा हूं, शाजिया इल्मी महिमा सिंह का टर्न है, मैं आता हूं उनके पास आता हूं, एक बार उनका जवाब आ जाए।
मुझे मुझे देखिए, मैं आप दूसरा बिंदु ये है कि आपकी जो टॉप के तीन पार्टियां हैं आपके आंकड़े में, वो इंडिया पार्टीज हैं, इंडिया अलायंस की पार्टीज हैं, और आप उसमें देखेंगे, सुनिए सुनिए सुन लीजिए सुन लीजिए सुन लीजिए, ठीक है, आप आपको हास्यास्पद लग, लग रहा होगा, वो ठीक है, पर अभी भाजपा की प्रवक्ता ने बड़े कॉन्फिडेंस के साथ झूठ बोला कि सबसे ज्यादा भाजपा ने दिया।
अरे <laughs>
अच्छा हुआ आपने आंकड़े दिखाए, वो झूठ का खुलासा यही पर।
दो हज़ार उन्नीस में दो हज़ार उन्नीस में इस Parliament की जो कॉम्पोजिशन है उसमें सबसे ज़्यादा अभी मौजूदा मौजूदा Parliament में सबसे ज़्यादा महिलाओं की प्रतिशत के हिसाब से नुमाइंदगी है, चौदह फीसदी से
इसलिए कांग्रेस के फिर बीच में बोलने लगती हैं, इतनी वरिष्ठ पत्रकार होकर, इतनी वरिष्ठ पत्रकार और प्रवक्ता होकर के बीच में बोलती हैं, ये अच्छा नहीं लगता, ये अच्छा नहीं लगता, अनुशासनहीनता अच्छी दिखाई नहीं
नहीं
ज़्यादा है।
देती।
मैं ये कह रही हूँ मैं
वो सही है,
भाजपा की प्रवक्ता
ये कह रही हूँ आंकड़े बिल्कुल
नहीं नहीं वो सही है कि महिलाएं सबसे ज्यादा इस Parliament में चुनकर आई हैं, लेकिन उसके बावजूद ना महिलाएं तैंतीस परसेंट है और ना ही किसी पार्टी ने तैंतीस परसेंट टिकट दिया।
इतनी और वरिष्ठ प्रवक्ता होने के बावजूद,
शाजिया इल्मी, क्या इस बार आप लोग दे देंगे? देखिए महिला बिल, मैं ये नहीं पूछ रहा महिला आरक्षण बिल लागू करवा पाएंगे, क्या इस बार आप दो हज़ार चौबीस के चुनाव में तैंतीस फीसदी महिलाओं को टिकट दे देंगे?
बिल्कुल सही है, आप सही कह रहे हैं गौरव जी। गौ, गौरव जी आप आप गौरव जी आप बिल्कुल सही कह रहे हैं और सारी सारी पार्टियां इसके लिए दोषी हैं, कहीं ज़्यादा इससे होना चाहिए था। मैं कह रही हूं आपसे कि दो हज़ार उन्नीस की जो मौजूदा लोकसभा है इसमें चौदह फीसदी नुमाइंदगी है औरतों की, और ये सबसे ज़्यादा हमेशा से सब इस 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 बनिस्बत सबसे ज़्यादा रही है, जो अपने आप में बहुत कम है, जिसका श्रेय ना भाजपा ले सकती है ना लेना चाहिए कि अगर ज़्यादा है तो हमारे वजह से, क्योंकि ये बहुत कम है।
हम्म
और इसी को दूर करने के लिए अब फाइनली ये महिला आरक्षण बिल आ रहा है जो तैंतीस फीसदी महिलाओं को नुमाइंदगी
अच्छा, मैं एक एक चीज यहां पर
गौरव जी, गौरव जी
को पूर्ण
दिखाना चाहता हूं।
एक मिनट, एक
शाजिया इल्मी आप
सुनिश्चित करेगा।
मिनट गौरव जी, गौरव जी मैं एक एक मिनट, पांच सेकेंड, पांच सेकेंड, पांच सेकेंड ओनली, पांच सेकेंड प्लीज।
रुकिए, महिमा सिंह आता हूं। मैं यहां पर अब दो और बहुत दिलचस्प ग्राफिक्स महिलाओं के राजनीति में चुनाव लड़ने और उनके जीतने के ऊपर दिखाता हूं, उनके विनेबिलिटी पर दिखाता हूं। एक डिबेट को दिशा मिलेगी, आप लोग ध्यान से देखिएगा। आइए आपको दिखाते हैं उन्नीस सौ सत्तावन से अब तक कितनी महिलाएं लोकसभा चुनाव में आई हैं चुनाव लड़ने के लिए। आप देखिए यहां से उन्नीस सौ सत्तावन से पैंतालीस, छियासठ, सड़सठ, उन्नीस सौ सड़सठ में इकहत्तर में तिरासी, सतहत्तर में सत्तर, उन्नीस सौ अस्सी में एक सौ तिरालीस हुआ यह आंकड़ा, यहां बढ़ा है। उन्नीस सौ चौरासी में एक सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ नवासी में एक सौ अट्ठानवे, उन्नीस सौ इक्यानवे में तीन सौ तीस, उन्नीस सौ छियानवे में पांच सौ निन्यानवे गया, फिर एकदम नीचे आया उन्नीस सौ अट्ठानवे में दो सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ निन्यानवे में दो सौ चौरासी, दो हजार चार में तीन सौ पचपन, दो हजार नौ में तीन सौ छप्पन, दो हज़ार चौदह में छह सौ अड़सठ और सबसे ज्यादा ये पांच सौ छप्पन है और दो हज़ार चौदह में छह सौ अड़सठ और दो हज़ार उन्नीस में सात सौ छब्बीस। सबसे ज्यादा महिलाएं चुनाव लड़ी भी और सबसे ज्यादा जीत कर भी आई। लेकिन जरा यह भी समझिए, महिलाएं कितने ज्यादा जीत चुनाव जीतती हैं, उनकी विनेबिलिटी कितनी है, उसके बावजूद उनको टिकट नहीं मिलते। कैसे? अब ये चार्ट देखिए, लोकसभा चुनाव में पुरुष वर्सेस महिला उन्नीस सौ सत्तावन से शुरू करते हैं तो ये देखिए बत्तीस फीसदी महिला, बत्तीस फीसदी पुरुष जीते जितने लड़े और उनचास फीसदी महिलाएं जीती। ये देखिए घटते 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 यहां पर, ये यहां पर आप देख लीजिए, अगर हम यहां पर आए दो हज़ार चार से देख लेते हैं, दो हज़ार चार में जितने पुरुष लड़े वो दस फीसदी पुरुष जीते, जबकि तेरह फीसदी जितने महिलाएं टिकट मिली उनमें से तेरह फीसदी जीती। दो हज़ार नौ में देख लीजिए मात्र छह फीसदी पुरुष जीते, दो हज़ार और महिलाएं ग्यारह फीसदी जीती। दो हज़ार चौदह में देख लीजिए मात्र छह फीसदी जितने पुरुष खड़े हुए जीते, जबकि दस फीसदी महिलाएं जीती हैं। दो हज़ार उन्नीस में भी छह फीसदी ही पुरुष जीते, जबकि ग्यारह फीसदी महिलाएं जीती हैं। उसके बावजूद टिकट नहीं देते आप लोग, उसके बावजूद तैंतीस परसेंट रिप्रेजेंटेशन यहां पर नहीं है। नाहिद लारी खान, उसके बावजूद टिकट नहीं दे पाते और आप एंकर पर चिल्लाने लगते हैं, एंकर पर गुस्सा होने लगते हैं, जबकि सवाल यहां आपके सामने आंकड़े पूछ रहे हैं।
नहीं नहीं, वो बात ठीक है कि टिकट मिलना चाहिए महिलाओं को, ये आपका सवाल ठीक है, लेकिन आप बीच में टोका टाकी करेंगे तो जाहिर सी बात है कोई भी महिला आपसे नाराज हो जाएगी, क्योंकि आपका डिबेट ही महिलाओं पे आधार आधारित है और अगर महिला नहीं बोल सकती तो क्या फायदा। भाई मुख्य बात यह है कि आखिर साढ़े नौ साल बाद BJP क्यों लेकर आई है बिल? क्या BJP, क्या शाजिया इल्मी और BJP माफी मांगेगी कि साढ़े नौ साल तक ये बिल नहीं लेकर आए?
वो टिकट नहीं देते इसलिए तो Women Reservation Bill लाने की बात हो रही है।
दो हज़ार दस में कांग्रेस को इन्होंने समर्थन, ये देखिए या तो ये बोलेंगे या आप बोलेंगे। देखिए दो हज़ार दस में जो है कांग्रेस को समर्थन नहीं दिया महिला आरक्षण बिल में।
नहीं,
मुख्य कारण क्या है कि ये क्यों लेकर आए बिल? ये इसलिए बिल लेकर आए हैं क्योंकि अभी पंजाब में जो एक रन से आउट हो गई BJP, जान बच गई का नारा दे दे दिया था। जलंधर में उपचुनाव हुआ वहां पे आ, तो BJP चौथे पोजीशन पर
इसीलिए तो विमेंस
अरे तो BJP
पहुंच गई,
reservation bill की।
BJP BJP पॉलिटिक्स करने के लिए तो आई है, और क्या करने के लिए आई है?
बीएसपी से भी पहुंच पीछे चली गई। मैनपुरी से, अरे तो तो मैनपुरी नहीं नहीं तो मुख्य कारण तो ये, अब अब देखिए आप बोलने नहीं दे रहे।
आप लोग क्या कर रहे हैं? सब पॉलिटिक्स ही कर रहे हैं, सब तो पॉलिटिक्स कर रहे हैं, राजनीतिक पार्टियां राजनीति तो करेंगे आप लोग। मैं तो जो मूल सवाल है उसी पर अभी भी अडिग हूं कि महिलाओं का आरक्षण आप सब चाहते हैं, लेकिन महिलाओं को टिकट कोई नहीं देता।
अरे आप बोलने, मैं मूल जवाबी मूल जवाबी दे रही हूँ, अरे मूल जवाबी दे रही हूँ, आप सुनना नहीं चाहते, मूल जवाबी दे रही हूँ।
डॉक्टर सीमा मलिक, मैं आ रहा हूं आपके पास, समय खत्म हो रहा है।
अरे
नाहिद लारी खान, डॉक्टर सीमा मलिक, महिलाओं का आरक्षण सब चाहते हैं, लेकिन इंक्लूडिंग you टिकट उतना कोई नहीं देता।
देखिए सर, देख देखिए सर, जित देख देख जी, वही मैं बात आपको कह रही हूँ कि अगर ये एक फैक्ट है कि महिलाओं को इतनी, कोई भी पार्टी हो, मैं केस पे राजनीति नहीं करना चाहती, अगर महिलाओं को टिकट नहीं मिलते, इसीलिए हर महिला चाहती है, चाहे वो किसी भी पार्टी की हो, कि Women Reservation Bill आना चाहिए ताकि लोगों को लोगों को महिलाओं को मौका मिले। और ये मौका इसीलिए इतना Women Reservation Bill का ये
तो
और
डिमांड
रिजर्वेशन के लिए बिल ही
बात
हो रहा है, ये एक
क्यों चाहिए?
मैं आपसे गौरव
पार्टी लेवल पर क्यों
सबको पता है कि महिलाओं
गौरव
नहीं कर देते?
को
गौरव एक
महिमा सिंह, महिमा सिंह समय कम है, बीस सेकंड।
जितना जितना उनकी भागीदारी होनी चाहिए नहीं।
छोटी सी बात, छोटी सी बात।
आपने आपने टिकट
देखिए पार्टी लेवल
महिमा सिंह बीस सेकंड
देने का पूछा, मैं आपको
पे करना चाहिए, मैं करना चाहिए।
भी
मैं आपको उत्तर
और बहुत, और
ठीक है मैम, ओके।
प्रदेश का चुनाव याद दिला दूं।
आपने देख लिया, आपने
मैम हो गई आपकी बात।
मैं आपको याद दिला
डॉक्टर सीमा मलिक, मेरे पास समय कम है, मैं महिमा सिंह से सवाल जवाब ले रहा हूं, बीस सेकंड मेरे पास। महिमा सिंह बीस सेकंड।
कांग्रेस ने कांग्रेस ने उत्तर प्रदेश में चालीस प्रतिशत टिकट महिलाओं को दिए थे पिछले चुनाव में, आपको याद होगा, लड़की हूं लड़ सकती हूं के नारे के तहत। अब वो जीते के हारे वो बाद की बात है। आपका सवाल यह है टिकट दिए कि नहीं, इकलौती कांग्रेस आज तक के इतिहास में ऐसी पार्टी है जिन्होंने चालीस प्रतिशत तय करके टिकट दी। और अभी थोड़ी देर पहले जब भाजपा की प्रवक्ता बोल रही थी चौदह प्रतिशत सांसद, वो चौदह प्रतिशत सारे भाजपा भाजपा के हैं क्या?
कर्नाटक में दिया था मैम, कर्नाटक में दिया था, हिमाचल में दिया था, कर्नाटक में दिया था मैम।
अरे आपने पूछा कि आपने कभी दिया, आज आप बता दीजिए कोई और, और पार्टी है जिसने आज तक दिया हो?
नहीं, कभी की बात नहीं है, मैं तो प्रेसिडेंट की बात कर रहा हूं।
कोई और पार्टी है आज तक जिसने दिया हो?
अब की बार देंगे? अच्छा मैम, आपकी दो हज़ार चौबीस में देंगे?
आप ये बताइए कोई और पार्टी है जिसने? बिल्कुल क्यों नहीं देंगे, ऐसा सुनिश्चित करेंगे कि आ, महिला अधिकारों के लिए जो हमारी लड़ाई है, जिसको हम एक एक कदम आगे ले जा रहे हैं,
ठीक है, ये दे रहे हैं शाज़िया इल्मी, ये दो
कर्नाटक
उसको दो हज़ार चौदह।
हज़ार दो हज़ार चौबीस में तैंतीस परसेंट टिकट दे रहे हैं कांग्रेस वाले, आप दे पाएंगे?
के पूछ लीजिए कितना दिया है। मैं
शाज़िया इल्मी, दो हज़ार चौबीस में तैंतीस परसेंट पक्का महिलाओं का टिकट?
जी जी मुझे लगता है बिल्कुल होना चाहिए, तैंतीस फीसदी तो कम से कम होना ही चाहिए, महिलाओं को देना चाहिए और ज़रूरी है ये।
ठीक है।
That's that's पर मैं एक और बात कहना चाह रही हूँ, मैंने सुना, देखिए बहुत ज़रूरी है एक चीज़ को महिलाओं के लिए भी कि हमेशा ये विक्टिम कार्ड का इस्तेमाल करना।